हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल positive approach में स्वागत है। आज की इस क्लास में हम 2019 में जो TGT non medical commission आया था उसका जो मैथमेटिक्स पोर्शन है उसे सॉल्व करेंगे। जैसा कि आपको पता है लास्ट थ्री ईयर की सीरीज हमने चलाई हुई है। इससे पहले फिजिक्स का लास्ट थ्री ईयर का वर्क किया जा चुका है। अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी, प्लेलिस्ट में जाएं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं आपको उसका लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। आज जो है हम 2019 का जो TGT non medical commission है इसका Part-2 सॉल्व करेंगे। तो चलिए बिना वक्त गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है, देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन है, question is the number of common tangent to the circle. Common tangent to the circle पूछा गया है x square plus y square minus four x minus six y minus twelve is equal to zero. This is first equation of circle. Second भी दी गई है, ऑप्शन है one two three four. Common tangent हमसे पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन को शुरू करने से पहले थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हूं कॉमन टेंजेंट कैसे निकाला जाता है। उसके बाद ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले तो आपको इस इक्वेशन को जो है कंपेयर करना है सेंटर की, माफ कीजिएगा सर्कल की इक्वेशन के साथ। आपको उसका सेंटर और उसका रेडियस निकालना है, जो कि देखकर पता लग रहा है। अगर जिन्हें अभी भी सेंटर और रेडियस निकालना नहीं आता, प्लेलिस्ट में जाएं मैथमेटिक्स की जो रेगुलर क्लासेस की प्लेलिस्ट है वहां पर सीखिए, ठीक है। तो देखिए ये जो इक्वेशन है सर्कल की, ये है हमारे पास x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. यहां से जी भी निकल जाएगा, एफ भी निकल जाएगा <clears throat> जब आप कंपेयर करोगे। Now g is equal to minus h and f is equal to minus k. Minus sign से उसे मल्टीप्लाई करना है, वो हमारा सेंटर आ जाएगा, that is h comma k, ठीक है। तो सेंटर निकालना हो गया। अब सेंटर के बाद रेडियस कैसे निकाली जाती है वो भी सीख लीजिए। Radius it is equal to g square plus h square minus c under the root. यहां से रेडियस भी निकल जाएगी, ठीक है। अब इस तरीके से आपने दोनों इक्वेशन से सेंटर भी निकालना है, रेडियस भी निकालनी है। उसके बाद आपको चेक क्या करना है, देखिए condition number one, if C one C two अगर बराबर हो जाए R one plus R two के, it means there are three tangent. ये चेक करना है फिर आपने, ये आपका असली काम है इस क्वेश्चन में। If C one C two greater than आ जाए R one plus R two के, it means there are four tangent.
अगर C1 C2 less than आ जाए R1 plus R two के, it means there are no tangent, वहां पर कोई भी टेंजेंट नहीं होगा। और एक केस और रहता है, if C1 C2 जो है बराबर हो जाए R1 माइनस are to का मॉड से, ठीक है, यानी R1 को R2 से माइनस करना है, मॉड का मतलब है पॉजिटिव ही वैल्यू रखनी है। अगर ये बराबर हो जाए, what does that mean? It means there are one tangent, वहां पर जो है एक टेंजेंट होगा। तो सिंपल आपने इसका सेंटर निकालना है, फिर उसके बाद रेडियस निकालनी है। और ध्यान रखिएगा ये C1 C2 जो है हमारे पास, देखिए सेंटर है हमारे पास H के, it means it is a distance formula यहां पर लगेगा, ठीक है, ये याद रखना है। ये C1 C2 जैसे दो पॉइंट आएंगे फॉर एग्जांपल इस क्वेश्चन का, इसमें क्या है देखिए पहले का सेंटर आएगा minus four x minus six y, यानी टू जी आ गया, टू एफ आ गया, टू माइनस साइन के साथ प्लस बन जाएगा, यानी सी वन कितना आ गया हमारे पास two comma two three jar six, C one two three आएगा। Second one is six x plus eighteen y, तो टू जी एक्स के साथ जब कंपेयर करेंगे तो सी टू कितना आएगा हमारे पास, सी टू हमारे पास आ जाएगा, देखिए सिक्स एक्स है, टू थ्री जार यानी माइनस थ्री, क्योंकि माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं, एंड माइनस नाइन। बस अब सी वन सी टू का डिस्टेंस फार्मूला लगाओ, कितना आएगा देखिए नाइन माइनस थ्री प्लस हो जाएगा नौ तीन बारह, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस और तीन प्लस दो पांच हो जाएगा, यानी पच्चीस, एक सौ चवालीस प्लस पच्चीस कितना आ गया वन सिक्स, एक सौ चवालीस प्लस पच्चीस, जी हाँ वही आ, चलिए कर ही लेते हैं सॉल्व, देख लेते हैं सी वन सी टू कितना आएगा। देखिए C one C two is equal to under the root of, ठीक है, अंडर रूट ऑफ कितना आएगा नाइन प्लस थ्री एक सौ चवालीस plus minus three minus two plus five that is twenty five, which is equal to under root of one sixty nine which is equal to thirty. तो सी वन सी टू हमारे पास आ गया देखिए थर्टीन, ठीक है। अब आपको आर वन आर टू निकालना है और कंपेयर करना है, सारी कंडीशंस मैंने आपको बता दी। इस क्वेश्चन का आंसर आपको बता देता हूं, ये यहां पर बराबर आएगा तो ऑप्शन ए जो है थ्री टेंजेंट वाला हमारा सही आंसर होगा। ऑप्शन कौन सा है ये, ऑप्शन सी, क्वेश्चन में जो ऑप्शन सी होगा यानी ये वाली कंडीशन लगेगी। तो इसे चेक करना है और अच्छे से जो है सॉल्व करना है। बाकी लंबी कैलकुलेशन होगी इसकी थोड़ी सी, तो इसलिए मैं पूरा सॉल्व नहीं कर रहा ताकि आपको मेन आइडिया दे दूं और आपका टाइम भी ज्यादा वेस्ट ना करूं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कीजिएगा।
सब कुछ तो करके आपको दे दिया, बस सेंटर ही निकाल, रेडियस ही आपको निकालनी है और इन कंडीशंस को लिख लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट कंडीशन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। The standard deviation of data 6, 5, 9, 13, 12, 8 and 10, कितना एन कितना हुआ इसमें? देखिए स्टैंडर्ड डेविएशन फार्मूला आपको आना चाहिए, स्टैंडर्ड डेविएशन का फार्मूला। चलिए आपको फार्मूला लिखवा देता हूं, आपने सॉल्व करना है और आंसर जो है कमेंट में करना है। क्या होता है स्टैंडर्ड डेविएशन का formula? That is under root of sigma X I square divide by N minus sigma X I divide by N का होल स्क्वायर। सिंपल सा फॉर्मूला है, अप्लाई कीजिए। एन कितना है यहां पर, कीजिए count, 1 2 3 4 5 6 7, N is 7 here. X I यानी एक बार सबको ऐड कीजिए, उसके बाद एक्स आई स्क्वायर का सिग्मेशन है यानी उनका स्क्वायर कीजिए, फिर से ऐड कीजिए, यहाँ इस फार्मूला में पुट कीजिए, आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर जो है कमेंट करके जरूर बताना है, हिंट आपको दे दी। इसको मैं यहाँ पर सॉल्व इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि बिल्कुल सिंपल से कैलकुलेशन है, तो आपका टाइम भी वेस्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। In a non leap year the probability of having 53 Tuesday और 53 वेडनेसडे, यानी 53 ट्यूसडे होने चाहिए और 53 जो है वेडनेसडे होने चाहिए, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है नॉन लीप ईयर में। अब देखिए नॉन लीप ईयर में कितने दिन होते हैं, 365। कितने दिन हो गए, 365। अब एक वीक में, वन वीक में कितने दिन होते हैं, दैट इज 7। तो देखिए कितने वीक हुआ ये, सात पाँच पैंतीस, सात दो चौदह, सात पाँच पैंतीस यानी 52 वीक्स प्लस 1 डे, 52 वीक हुए, एक दिन हुआ। देखिए डिवाइड कर दीजिए 7 से, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, एक एल, एक रिमाइंडर बचेगा, यानी एक दिन और बचा। अब देखिए ये दिन कुछ भी हो सकता है, संडे हो सकता है, मंडे हो सकता है, ट्यूसडे हो सकता है, वेडनेसडे हो सकता है। अब हमसे पूछा क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ हैविंग 53 ट्यूसडे और 53 वेडनेसडे, मतलब ये जो दिन है या तो ये ट्यूसडे होगा और या तो ये वेडनेसडे होगा, यानी टोटल कितना हो गया देखिए 53। अगर ये ट्यूसडे और वेडनेसडे है तो एक वीक और बढ़ जाएगा आगे हमारा, यानी 53 वीक्स हो गए हमारे। और यही हमसे पूछा है प्रोबेबिलिटी ऑफ हैविंग 53 ट्यूसडे, यानी 53 ट्यूसडे हो गए। देखिए यहां तक तो 52 वीक थे, यानी 52 ही ट्यूसडे होंगे। अगर ये दिन भी ट्यूसडे और वेडनेसडे है तो कितने हो गए, 53। अब ये जो वेडनेसडे और ट्यूसडे की प्रोबेबिलिटी है ये तो एक होगी आउट ऑफ 7 डेज, तो कितना हुआ देखिए 1/7 ट्यूसडे, और, और के लिए प्लस लगता है 1/7, that is 2/7 is our रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी। कौन सा ऑप्शन है? Option B, option B is our right answer. तो देखिए बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन को आराम से पढ़ना है और उसको समझना है, उसके बाद जो है उसे सॉल्व करना है। अगर आपसे संडे की भी प्रोबेबिलिटी यहां पर पूछी होती तब भी, तब कितना आता? अगर सिंपल संडे की पूछी होती तब वन ओवर सेवन आता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। Next question is the slope of tangent to the curve y is equal to x cube minus x at x is equal to 2। Slope क्या होती है? देखिए बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। स्लोप होती है dy over dx। कितना है y? X की cube minus x, that is three x square minus one. हमसे पूछा है at x is equal to two, at x is equal to two, two two ज़ार फोर, थ्री ज़ार twelve minus one, that is eleven. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। कौन सा ऑप्शन है? Option C, option C is our right answer. तो क्वेश्चन को आराम से पढ़ना है और देखिए जो किस तरीके से फार्मूला लगेगा ये तो आपको याद होना चाहिए। अपनी रेगुलर क्लासेस में डिटेल से करवाया है और जो हमारा मैथमेटिक्स का पेड बैच चला है उसमें आजकल हम इंटीग्रेशन पढ़ रहे हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इंटीग्रेशन का ही हमसे पूछा गया है। क्या क्वेश्चन है? Integration if zero to two by three d x over four plus nine x square. देखकर ही पता लग रहा है कौन सा फार्मूला अप्लाई होगा। देखिए क्या है, integration zero to two by three one over four plus nine x square d x. Simple question है, ध्यान से देखिए क्या कर रहा हूं, जीरो से two by three, nine common ले लिया बाहर, कितना आ गया x square plus four over nine. Four over nine को लिख सकता हूं टू ओवर थ्री का स्क्वायर डी एक्स। देखिए फटाफट जो हमें सॉल्व करना है एग्जाम में, इसलिए अपनी स्पीड को बढ़ाइएगा और मेरे साथ साथ चलिए। कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, कर दिया। क्यों किया ये? क्योंकि ये बना formula x square plus a square का वन ओवर, जो क्या होता है देखिए one over a tangent inverse x over a plus c. अब वो फार्मूला तो आपको याद होना चाहिए, तभी जो है क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। अब पुट करेंगे वैल्यू, लिमिट पुट करेंगे, क्वेश्चन अपने आप सॉल्व हो जाएगा। चलिए करते हैं फटाफट पुट। वन ओवर नाइन हमारा बाहर है, one over a that is one over two over three, three चला जाएगा ऊपर, into tangent inverse x, x is x over a, a कितना है टू बाय थ्री, यानी टू नीचे थ्री ऊपर, लिमिट जीरो टू वन, माफ कीजिएगा zero to two by three.
कर दीजिए पुट, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा nine, one over six into tangent inverse upper limit two by three one minus lower limit tangent inverse zero. अब tangent inverse zero is zero, ये ठीक है, इसे हटा देता हूं। टेंजेंट इनवर्स वन कितने पे होता है, पाई बाय फोर पे, यानी पैंतालीस डिग्री, that is pi by छः चौके चौबीस इज our right answer. कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन सी। तो सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन देख के ही पहचान हो रही थी कि यहाँ पर नीचे स्क्वायर बनाएंगे, वो डायरेक्ट फार्मूला बन जाता है one over a tangent inverse x over a plus c का। तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन था। अगर क्लास आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। हाँ, कहीं पर कोई भी डाउट होता है या आपको लगता है कि हमारे द्वारा किसी क्वेश्चन को अच्छे से क्लियर नहीं किया गया या हमारे द्वारा क्वेश्चन को गलत किया गया, तो बेझिझक आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। Area of circle x square plus y square is equal to sixteen. देखिए ओरली क्वेश्चन हो जाएगा। क्या होती है area of circle, x square plus y square is equal to r square. R is here four because r square sixteen, r आ जाएगा फोर। नाउ एरिया क्या होता है सर्कल का, पाई आर स्क्वायर, तो सिक्सटीन पाई, सिक्सटीन पाई हमारे इसका राइट आंसर आ गया। Option A is our right answer. ठीक है, तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। Vector A and B are perpendicular if and only A dot B is equal to. देखिए डॉट प्रोडक्ट क्या होता है अगर आपको याद नहीं रहेगा, A dot B A B cos theta, ठीक है, कॉस थीटा, और कहा गया है कि परपेंडिकुलर है, कॉस नाइनटी जीरो, तो ए डॉट बी किसके बराबर होगा, ऑप्शन सी जीरो के बराबर। होप क्वेश्चन क्लियर हो गया हो। बिल्कुल फास्ट करना है क्योंकि आपको भी पता है इस बार 200 क्वेश्चन आएंगे tgtcommission में। ठीक है, तो किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हार्डली 35 सेकंड जो है हमारे पास रहने वाले हैं। उसमें आपको क्वेश्चन को पढ़ना भी है, समझना भी है, सॉल्व भी करना है और टिक भी करना है। तो जितना टाइम हो सकता है उतना टाइम बचाना पड़ेगा मैथमेटिक्स पोर्शन के लिए। तो इसकी अच्छे से तैयारी कीजिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। Angle between the line two x is equal to three y minus z and six x is equal to minus y is equal to minus four z. ये क्वेश्चन भी रेगुलर क्लासेस में करवाया गया था। किस सेक्शन से है ये, कोनिक सेक्शन से, टू डायमेंशनल ज्योमेट्री वाले चैप्टर में, जहां पर साइन कोसाइन हमने पढ़ा है।
ठीक है, तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, कैसे करेंगे? देखिए एंगल पूछा है लाइन का, पहले तो आपको देख के पता होना चाहिए एंगल कौन सा लगेगा। Cos theta is equal to A one A two plus B one B two plus C one C two divided by under root of A one square plus B one square plus C one square, second में A two square B two square plus C two square, वहां से थीटा निकल जाएगा। लेकिन मेन बात है कि ये ए वन ए टू कैसे निकाला जाए, यहाँ पर डायरेक्शन रेशो कैसे निकाली जाए यहाँ पर। तो देखिए क्या है, two x is equal to three y is equal to minus z. क्या लिख सकता हूं मैं इसे? देखिए x over one over two is equal to y over one over three is equal to z over minus one. निकल गया A one B one C one. Similarly second है x over one over six is equal to y over minus one is equal to z over minus one over four. जब सॉल्व करेंगे कॉस थीटा आ जाएगा। देखिए क्या है, ए वन ए टू एक बटा दो प्लस एक बटा छः मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स एक्स, ठीक है। ए वन ए टू कितना आ गया, one over two into one over six plus B one B two यानी minus one over three plus C one C two यानी one over four divided by under root of under root of इसका सबका स्क्वायर इन सबका स्क्वायर। ठीक है, इसलिए मैं नहीं लिख रहा क्योंकि हमारा काम हो जाएगा ऊपर वाले से। क्यों? देखिए कितना आया, one over twelve minus one over three plus one over four divide by जो भी चलेगी वैल्यू। कितना एलसीएम आया, फोर, वन माइनस, देखिए यहां पर चला है cos theta, one minus four plus three, three plus one, four minus four zero, cos theta आ जाएगा जीरो, थीटा आ गया नाइन्टी डिग्री। तो नीचे वाले लिखने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी हमें। तो कौन सा ऑप्शन है, देखिए option C is our right answer, that is 90 degree. तो देखिए ये क्वेश्चन तभी सॉल्व होगा जब आपने रेगुलर क्लासेस अटेंड की होगी, नंबर टू क्वेश्चन की जो है प्रैक्टिस की होगी, और नंबर थ्री उन क्वेश्चन की जब प्रैक्टिस करोगे तो कहां पर कौन सा फार्मूला अप्लाई करना है वो याद रखना पड़ेगा। ठीक है, तो आराम से पढ़िए, मैं इतना कहता हूं थोड़ा ही पढ़िएगा, लेकिन जो भी पढ़ोगे उसको अच्छे से याद रखना है, ताकि जो पढ़ा हुआ टॉपिक है वहां से अगर क्वेश्चन आए तो आप उसे ना छोड़े।
और आज जो है इस <clears throat> Part 2 में पूरे इस पेपर को सॉल्व कर लेंगे, 2 से 3 क्वेश्चन बचते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। A dice is thrown once, dice है जिसे एक बार थ्रो किया जाता है, then the probability of getting number greater than 3। पहले तो देखिए प्रोबेबिलिटी कितने इसमें से आएगी, 6 में से आएगी। नंबर ग्रेटर देन 3, कितने नंबर होते हैं, 4 5 6, 3 नंबर, दैट इज 1/2। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, option A is our right answer. Next question देखिए, mean and variance of binomial distribution are 4 and 2 respectively, then the probability of 2 successes is. देखिए कैसे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा, ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Mean and variance of binomial distribution are 4 and 2 respectively. Mean क्या होता है, एनपी दिया गया है 4 एंड एनपी क्यू दिया गया है 2 2। This is variance, this is our mean. ठीक है, क्या पूछा है, what is the probability of 2 success. 2 success की प्रोबेबिलिटी चाहिए, उसको निकालने के लिए हमें वैल्यू निकालना पड़ेगी एन की। ठीक है, हमें एक और रिलेशन पता होता है p plus Q is equal to 1, तो यहाँ पर सब्सटीट्यूट करो पहले तो एन पी, तो क्यू कितना आया देखिए 2 ओवर 4 1 बाई 2। देखिए क्यू हमारे पास 1 बाई 2 आ गया सिंपल, तो p plus Q is equal to 1, 1 minus 1 by 2 p also 1 by 2 आ गया। अब देखिए अगर p 1 बाई 2 है यहां पर पुट करेंगे तो n कितना आ गया 8। अब 2 सक्सेशन की प्रोबेबिलिटी हमसे पूछी गई है, कौन सा फार्मूला लगेगा, एट सी टू पी की पावर आर टू एंड क्यू की power eight minus two that is six, eight minus two होगा n minus r that is 6 here. तो eight C two eight into seven divide by two P one by two की पावर टू इंटू वन बाय टू की पावर सिक्स, टू वन जार टू, टू फोर जार एट, दैट इज इक्वल टू सात चौके अट्ठाईस डिवाइड बाय टू की पावर कितना आएगा सिक्स दो एट, ट्वेंटी एट अपॉन दो दो चार दो आठ दो सोलह दो बत्तीस दो चौंसठ, चौंसठ दो एक सौ अट्ठाईस दो दो सौ छप्पन, तो अट्ठाईस बटा दो सौ छप्पन इज आवर राइट आंसर। तो कौन सा ऑप्शन है देखिए, option D is our right answer. और ये फार्मूला तभी याद रहेंगे आपको जब आपने पढ़े होंगे या एक बार जो है खुद से लिखा होगा। ठीक है, जब भी आप इस क्लास को देख रहे हैं, जो मर्जी टाइम है, हर क्वेश्चन जो है देखकर सॉल्व करना है, उसका बहुत फायदा रहता है। जब भी आप लिखते हो दिमाग को चीजें याद रहती हैं। Next question is इंटीग्रेशन ए की power x d x equal to, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, अगर डिफ्रेंसिएशन पूछी होती तो ए की एक्स लोगे, इंटीग्रेशन ए की x divided by log a plus c, option B is our right answer. Next question देखिए, और ये लास्ट क्वेश्चन है, area lying between curve y square is equal to four x and y is equal to two. क्या है देखिए, area y square is equal to four x and y is equal to two. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, देखिए एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन से क्वेश्चन पूछा गया है। डालिए यहां पर कितना आ गया, x is equal to one, तो इंटरसेक्शन पॉइंट कितना आया देखिए हमारा, that is one comma two, जहां पर x की लिमिट ये है, y की लिमिट दिस है। ठीक है, आप अपने नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग के लिए इसका डायग्राम भी बना सकते हैं, लेकिन एग्जाम में फटाफट सॉल्व करना है। पहले सबसे पहले इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लिए हमने, क्यों निकाले, क्योंकि इंटरसेक्शन पॉइंट पर ही जो है हम उसको इंटीग्रेट करते हैं। अब क्या होगा देखिए, इंटीग्रेशन जीरो से वन, ठीक है, area under this curve minus area under this line आ जाएगा हमारे पास रिक्वायर्ड एरिया जो पूछा गया है। तो y dx, y कितना आएगा देखिए, two under root x d x minus area under line. देखिए x की लिमिट पुट कर रहे हैं तो डॉट डी एक्स ही लगेगा, ये खास ख्याल रखिएगा, इसलिए हमने y को निकाला यहां पर, दैट इज टू। सॉल्व कीजिए कितना आएगा, टू एक्स की पावर एक बटा दो, दैट इज एक्स की power three by two divide by three by two minus two x zero to one. ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्या करेंगे, अब सॉल्व कीजिए, ये आ जाएगा four by three, two two jar four ऊपर चला जाएगा, फोर बाय थ्री, एक्स की लिमिट कहाँ से कहाँ तक है देखिए जीरो से वन, तो अपर लिमिट वन आएगी, माइनस जीरो हो जाएगा, फोर बाय थ्री आएगा, माइनस टू इंटू एक्स कितना है, टू इंटू एक्स है हमारे पास, तो क्या आएगा देखिए two into one that is two, that is four minus six divide by three which is equal to minus two by three. Area निकाल रहे हैं जो क्या होगा पॉजिटिव होगा, तो टू बाय थ्री हमारा राइट आंसर आ गया। ठीक है, होप क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। तो ये जो था 2019 का कमीशन था। ठीक है, देखा होगा आपने किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए थे, कैसे जो है उन्हें सॉल्व करना है और याद भी कैसे रखना है, और कहां पर जो है आप स्टेप्स अवॉइड कर सकते हो।
होप आज की क्लास भी आपको अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी, थोड़ा सा भी नॉलेज आपको मिला, थोड़ा सा भी सीखने को मिला, तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ, जिन्हें जो है जो TGT non medical की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन तक इस चैनल को पहुंचाने की जिम्मेवारी आपकी है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।